नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका InvesTech Gurukul चैनल में। तो दोस्तों, आप में से बहुत से व्यूअर्स को ये पता चल गया होगा कि Axis Mutual Fund के दो fund managers के ऊपर में स्कैम निकल के आया है और उसका अभी इन्वेस्टिगेशन भी शुरू हो चुका है। लेकिन आज की वीडियो की शुरुआत मैं आपको दो मुहावरे के साथ करना चाहता हूं। सबसे पहला ये कि you are not a criminal until you get caught, और दूसरा कि इस हमाम में सभी के सभी नग्न हैं। इससे आप लोगों को ये बिल्कुल साफ हो गया होगा कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ और ये इशारे मैंने आपको पहले की वीडियोस में भी दिए हैं। तो चलिए, कुछ महीने पहले मैंने जो वीडियो बनाया था उसका एक स्नैपशॉट देखते हैं।
तो सबसे पहला ग्राउंड रूल ये होना चाहिए, आप किसी भी एएमसी का मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो ही mutual fund परचेज करें, क्योंकि दोस्तों आपको एक बात समझना पड़ेगा कि फाइनेंस सेक्टर ही एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कभी भी किसी भी रूप में स्कैम सामने आ जा सकता है। इसलिए आपके लिए ये बेहतर होगा अगर आप 15-20 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो किसी भी एएमसी का मैक्स टू मैक्स दो mutual fund ले। अब दूसरा पॉइंट ये है क्या कि मान लेते हैं क्या कि आपने किसी एएमसी का दो mutual fund ले भी लिया है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन आप उसमें एक क्रॉस चेक करें कि दोनों mutual fund का fund manager तो सेम नहीं है। अगर fund manager सेम होता है तो प्लीज आपको अपने पोर्टफोलियो को रिवाइज करने की जरूरत है।
और यही इन्फॉर्मेशन मैंने पिछले साल भी एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में भी मैंने इस इन्फॉर्मेशन को शेयर किया था।
सबसे पहला गोल्डन रूल ये है कि आप एक एएमसी का दो से ज़्यादा कभी भी फंड ना लें, और जब आप दो फंड लें तो एक बात को क्रॉस चेक करें कि उन दोनों फंड्स का fund manager तो सेम नहीं है। कि मैं किसी भी एएमसी का दो फंड लेने से मना करता हूं कि हो सकता है कि आने वाले सालों में कभी कोई एएमसी या कोई fund manager किसी फ्रॉड या स्कैम के चपेट में आ जाए तो आपका पूरा का पूरा फंड बहुत ही ज़्यादा अफेक्टेड होगा। इसलिए आपको अपना फंड को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई करना चाहिए।
तो इसलिए दोस्तों, मेरे दिमाग में ये जो फाइनेंस सेक्टर्स में फ्रॉड स्कैम्स होते हैं, इसका जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत पहले सालों से मेरे दिमाग में क्लियर है। इसलिए Axis Mutual Fund में ये जो भी स्कैम और फ्रॉड सामने निकल करके आया है, इसके ऊपर में मैं ज़्यादा रिएक्ट नहीं कर रहा हूँ और ना ही मैं इस स्कैम से थोड़ा सा भी टेंस्ड हूँ। और मैं आपको भी यही सजेस्ट करूंगा कि प्लीज अपने नर्व्स को कूल डाउन कर लीजिए। हमें अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी में ऐसे बहुत से स्कैम्स और फ्रॉड का सामना करना पड़ेगा, तो इसका मतलब ये नहीं क्या कि हम लोग अपना इन्वेस्टमेंट जर्नी को रोक दें, बल्कि हाँ, इन्वेस्टमेंट जर्नी के बीच में हमें कुछ नए डिसीजंस लेने पड़ेंगे और अपने डिसीजंस को रिव्यू करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों, जब भी फाइनेंस सेक्टर का नाम आता है तब उस समय फाइनेंस सेक्टर और स्कैम्स एंड फ्रॉड्स एक दूसरे के पर्यायवाची होते हैं। कोई कभी बच जाता है या तो कहें बचा लिया जाता है और कोई कभी फंस भी जाता है। इसलिए हमें ऐसे फ्रॉड स्कैम से टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। बस हाँ, हमारा जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर में थोड़ा सा रिव्यू करने की जरूरत है। तो चलिए, सबसे पहले हम लोग Axis Mutual Fund में होने वाले इस फ्रॉड के बारे में जानते हैं और इसके ऊपर में हमें किस तरीके के अपने डिसीजंस को रिव्यू करना है उसके बारे में भी जानते हैं। तो दोस्तों, एक्सिस के दो fund managers mister Viresh Joshi जो कि पांच mutual fund को हैंडल कर रहे हैं और मिस्टर दीपक अग्रवाल जो कि तीन म्यूचुअल फंड्स को मैनेज कर रहे थे, इन दोनों के ऊपर में फ्रंट रनिंग का एलिगेशन लगाया गया है। अब ये फ्रंट रनिंग बहुत से तरीके के होते हैं, लेकिन इन दोनों के ऊपर में जिस तरीके का फ्रंट रनिंग एलिगेशन लगाया गया है इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड हाउसेस बहुत से स्टॉक्स को एनालाइज करती है और फिर डिसाइड करती है कि किस दिन या किस वीक उन्हें इन स्टॉक्स को बाई एंड सेल करना है। और जब भी mutual fund houses buy and sell करती है तो वो बहुत ही लार्ज वॉल्यूम में होता है, जिससे कि उन स्टॉक्स में कुछ दिनों के लिए प्राइस फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है। और जाहिर सी बात है कि ये जो भी डिसीजंस म्यूचुअल हाउसेस लेती हैं, इन सब का इंफॉर्मेशन इन fund managers के पास भी रहता है। वीरेश जोशी और दीपक अग्रवाल के केस में ये दोनों पहले ही कुछ ब्रोकर्स को बाय इंफॉर्मेशन लीक कर देते थे, जिससे कि वो ब्रोकर्स उन स्टॉक्स को एक दो दिन पहले ही बाई करके अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर लेते थे। और जैसे ही वो म्यूचुअल फंड हाउस उस पर्टिकुलर स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करती थी और लार्ज वॉल्यूम्स बाई करती थी, तब उसके प्राइस में थोड़ा सा हमें जंप देखने को मिलता है और उसी जंप का फायदा निकाल करके वो ब्रोकर्स उन शेयर्स को वापस से सेल ऑफ करके अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल लेते थे। ऐसा करने के लिए दोनों fund managers को या तो कुछ रिश्वत दी जाती थी या तो उनके साथ में प्रॉफिट शेयर की जाती थी। तो इसकी जांच अभी चल रही है। लेकिन अगर इस तरीके की इलीगल प्रैक्टिसेस अगर ये fund managers और ब्रोकरेज हाउस अगर अपने इंडिविजुअल प्रॉफिट के लिए करते हैं तो हमें म्यूचुअल फंड हाउसेस पे या तो म्यूचुअल फंड स्कीम्स पे कोई भी ज्यादा असर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर ये इंफॉर्मेशन बहुत से इंडिविजुअल्स को लीक की जा रही थी और म्यूचुअल फंड स्कीम को छोड़ के बाकी बहुत से इंडिविजुअल्स इस इंफॉर्मेशन लीक से पैसा बना रहे थे, तो आने वाले समय में जैसे ही वर्डिक्ट आएगा तो हम देख सकेंगे कि इन म्यूचुअल फंड के स्कीम्स की जो भी एनएवी है इसके ऊपर में भी इफेक्ट देखने को मिलेगा। क्योंकि जैसे ही इन्वेस्टिगेशन का वर्डिक्ट आएगा और वो हल्का सा भी अगर निगेटिव हो जाए तो इससे जो भी इन्वेस्टर्स हैं उनके बीच में बहुत ही ज्यादा पैनिक क्रिएट हो जाएगा और इस पैनिक के कारण बहुत से इन्वेस्टर्स अपना यूनिट्स रिडीम करना शुरू कर लेंगे, जिससे कि जो नए fund managers हैं उनके पास में पैसा जुटाने का बहुत बड़ा प्रेशर आ जाएगा और इस प्रेशर के कारण उन्हें स्टॉक सेल करने पड़ेंगे, जिसके कारण उनके एनएवी में गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो एक बार नजर डालते हैं कि आखिर ये fund managers कौन-कौन से स्कीम्स को हैंडल कर रहे थे। तो सबसे पहला नाम आता है एक्सिस आर्बिट्रेज फंड, दूसरा है एक्सिस बैंकिंग ईटीएफ, तीसरा है एक्सिस कंजम्पशन ईटीएफ, चौथा है एक्सिस निफ्टी ईटीएफ, उसके बाद है Axis quant fund, Axis technology fund and Axis value fund. इन सात म्यूचुअल फंड स्कीम में से चार ईटीएफ्स हैं यानी कि इंडेक्स फंड हैं और इनके एनएवी पर हमें इस फ्रॉड का कोई असर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन बाकी के जो तीन म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं अगर वर्डिक्ट अच्छा नहीं आया तो इनके एनएवी पे हमें प्राइस एक्शन देखने को मिल सकता है। इसलिए अगर आप Axis quant fund, Axis value fund या एक्सिस आर्बिट्रेज फंड में इन्वेस्टेड हैं और अगर आप बहुत ही ज्यादा टेंस्ड है तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। आप इन फंड में से हंड्रेड परसेंट अपने यूनिट को रिडीम करके किसी दूसरे टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इन फंड से स्विच करने के बाद में एक फायदा ये होगा कि आपके दिमाग पे जो टेंशन आ चुका है उस टेंशन से आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा। लेकिन दोस्तों बहुत से मेरे व्यूअर्स का ये कंप्लेन है कि म्यूचुअल फंड एक फ्रॉड है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, म्यूचुअल फंड में इस तरीके के स्कैम्स होते हैं, सारे फंड मैनेजर बहुत से पैसे कमाते हैं, हमारा पैसा लूट रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया क्या कि फाइनेंस सेक्टर और स्कैम्स एंड फ्रॉड्स ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। इसके कारण अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी को रोकने की जरूरत नहीं है और ना ही ये कहने की जरूरत है कि म्यूचुअल फंड का जो इंडस्ट्री है ये पूरा का पूरा एक फ्रॉड है।
ऐसा थिंकिंग और ऐसी सोच से हमें दूर रहना चाहिए। बल्कि जैसा कि मैंने आपको कहा क्या कि ठीक है, अगर किसी म्यूचुअल फंड में स्कैम्स नजर आ भी जाए तो उस समय हमें अपने नर्व्स को थोड़ा सा कूल डाउन करना है और पहले उस स्कैम्स के बारीकियों को समझ करके हमें अपना फ्यूचर का डिसीजन लेना चाहिए। इसलिए दोस्तों आप अपने दिमाग से इन सारे टेंशन्स को प्लीज निकाल दें और एक बात क्लियर कर लें अपने दिमाग में कि अगर आप 15-20 साल का लॉन्ग इन्वेस्टमेंट रखते हैं तो इस जर्नी में इस तरीके के फ्रॉड्स एंड स्कैम्स आपको बहुत देखने को मिलेंगे। इससे आप अपने अंदर निगेटिविटी आने से रोकें, लेकिन हाँ, जो भी स्कैम हुआ है उसके ऊपर में प्रॉपर पॉजिटिव एक्शन जरूर लें। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपको काफी ज्यादा इंफॉर्मेशनल एंड एजुकेशनल लगा होगा। इसी तरीके के इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारी टीम के साथ में जुड़े रहें। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें एंड कीप इन्वेस्टिंग। जय हिंद।